आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे Urja Global के बारे में, एक थोड़ा सा डिफरेंट पर्सपेक्टिव लेके आएंगे और क्षमा चाहेंगे पहले ही अगर कुछ दर्शकों को इसमें बात अच्छी ना लगे। क्या यहां पर आपको Urja Global में बाय करनी चाहिए? लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा तो है, पर हमारी रिकमेंडेशन क्या है, किस लेवल पर आपको बाय करना है, क्या ये यहां पर ओवर वैल्यू हो चुका है? आइए विश्लेषण करते हैं और बताएंगे आपको अपना नजरिया। Please consult your financial adviser. अगर हम बात करें Urja Global के कुछ की पैरामीटर्स की, तो देखिए Urja Global में आप सबसे पहले आरएसआई, ये टेक्निकल पैरामीटर है, 70 के ऊपर रिटेल निवेशकों को हमारा चैनल किसी भी स्टॉक को बाई की रिकमेंडेशन नहीं देता है। ये 90 के आसपास चल रहा है अभी, चार्ट पर भी दिखाएंगे। तो यहां पर इसको आप फ्रेश एंट्री के लिए पहला नो सिग्नल यहां से मिलता है। दूसरा पैरामीटर बुलिंजर बैंडविड्थ। बुलिंजर बैंडविड्थ एक बहुत की पैरामीटर है। जनरली 10 से 20 के बीच अच्छा पैरामीटर रहता है अगर ये बैंडविड्थ हो। अभी इसका बैंडविड्थ यहां पर 90 के ऊपर चला गया है। जरा टेक्निकल चार्ट पर देखें, आज भी सोलह रुपए पैंतीस पैसे पर अपर सर्किट लगा है और महज 7 लाख शेयर यहां पर वॉल्यूम में है। 1 करोड़ से ज्यादा ओपन ऑर्डर पड़ा हुआ है। तो यहां पर यह क्लियर इंडिकेशन है कि यहां पर जो गेम चल रहा है थोड़ा सा हायर लेवल पर शायद रिटेल निवेशकों को फंसाया जाए। आरएसआई 91.87 टू बी प्रिसाइज। और अगर आप यहां पर बुलिंजर बैंडविड्थ निकालेंगे तो देखिए बुलिंजर बैंडविड्थ के चलते हुए ये स्टॉक 93 के आसपास बैंडविड्थ चल रहा है, बहुत हाई बैंडविड्थ है, यहां पर फ्रेश एंट्री नहीं है। इन दोनों पैरामीटर की वजह से कहेंगे technically Urja Global is overbought zone में है अभी। क्या हमें भी निवेश करना चाहिए? ओवर प्राइस है अभी यहां पर बहुत ज्यादा। लेटेस्ट व्यू क्या है, आइए निवेश करने से पहले इसको जरूर देखिएगा। और किसी भी स्टॉक में 5% से ज्यादा आप निवेश ना करें, और अगर Penny Stock है तो लिमिट करिए 2% के आसपास ही। यहां पर कुछ फंडामेंटल पैरामीटर रेशियो भी देखते हैं। तो देखिए कंपनी इतनी ज्यादा प्रॉफिटेबल नहीं है, इस बात को समझिए। दो पांच साल में से 2 साल में प्रॉफिट दिखाया था 1 करोड़ का। दूसरी चीज वैल्यूएशन ऑफ पीई, यहां पर price to earning ratio, price जब अर्निंग ही नहीं है तो पीई रेशियो कैसे रहेगा, तो ये यहां पर नेगेटिव आ रहा है, जो कि एक अच्छा पैरामीटर नहीं माना जाएगा। मार्केट कैप की दृष्टि से महज 900 करोड़ की कंपनी है इतने वैल्यूएशन के बाद में, तो ये एक Penny Stock है, थोड़ा संभल के काम कीजिएगा। अगर इसका बेसिक ईपीएस देखें, अर्निंग पर शेयर 0.03 और यहां पर बुक वैल्यू 3.3। अगर आप बड़े दिग्गज की बात करें तो राइट साइड में आपके सामने यहां पर टीसीएस का है, अर्निंग पर शेयर 86 है इसका। तो देखिए अर्निंग क्या डिफरेंस है कंपनी के फंडामेंटल व्यू में। बुक वैल्यू इसकी यहां पर 235 है। ये समझिए एक अच्छी कंपनी की पहचान होती है कितनी बुक वैल्यू है उसके रेफरेंस में। अगर इंडस्ट्री का ग्रोथ देखें तो 230% दिखाया है कंपनी ने, पिछले एक साल में 36% का ग्रोथ दिखाया है यहां पर।
तो इन सारे पैरामीटर के बेसिस पर अभी ये ओवर वैल्यू हो चुका है। छोटे और इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाते हैं, आप चाहे तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारे हिसाब से अगर आपको इसको खरीदना है तो जो सबसे पहला आपका तीन ट्रायंगल पैटर्न में इंप्लीमेंट कीजिएगा खरीदने का लेवल, सबसे पहला लेवल बारह रुपए पचास पैसे के आसपास रहेगा। ये जब गिरना शुरू करेगा तो सबसे पहले बारह रुपए पचास पैसे तक ही जाकर हो सकता है रुके, और अगर बारह रुपए पचास पैसे नहीं रुका तो ये दस रुपए के आसपास रुकेगा। तो ध्यान रखिए, ये दोनों लेवल अपने चार्ट मार्क करके रखिए, ये होगी सही इसकी बाइंग राइट लेवल, ना कि करंट मार्केट प्राइस पर। क्षमा चाहेंगे अगर किसी को ये बात अच्छी ना लगे। अगर हमारे साथ जुड़ना है तो मिलिए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।